अच्छा गाइस लवड में एक बहुत ही नई बात पता चली है मुझे हमारे साथ बैठे में यह बताएंगे के नेस्टिंग के हवाले से लवड की जो नेस्टिंग जो है वो कितनी ही कितनी खतरनाक हो सकती है प्लकिंग आपका प्लकिंग का मसला भी हल हो जाएगा आप लवड ऐसा बढ़ यह मतलब जो नेस्टिंग गरता है और अर इसे जब भी अनेक्त्राणे करने वाला होता है तो उसमें यह होता है कि बतुछ यह स्रांदिंग पूरी प्लकिंग यह तो उसके साथ यह करें कि इसका सपहले तो च्छेडे नहीं बॉरादा बना. जो अंडे ले कर दें और अंडे फट लाइड हो जाए बच्चे निकलना शुरू हो जाए न उसके बच्चे थोड़े से बड़े हो जैसे जब आप रिंग डालने लगें तो उसके बाद वो नेस्टिंग अटाके उसके बुरादा डालने लपडी का जो आप कॉक्टेल को दे उसके मेल होता चूपता है तो बच्चे घर नोखीले नोख सोकर तो उनको बड़े तो उसको समझ तो ब्रहतने शुरू करते यह दो यह भी मसला हाल जाता है कि यह मेरे साथ हुआ है कि मेरे साथ हो पास ऐसे साथ नहीं, जो पहले ही करते रहे तें कि मैं ने बहुना यह एक दूसरे इस्पेरि में आपका मिख्चे निकल जाए उसका किया तो उनको 15 दिन के होने बाद लाजमी दॉलिए नाजमी इसके ओपर लकडी का बुरादा और लकडी का बुरादा देखेगा नरम लकडी बहुद हाड़ नहीं हो एक होता है कि मार्कीट से मिलता है नॉर्मल जो प्रॉपर नाज़ाबाद से जो मिलाता है एंडी एंडी के नाम से वहाँ पे शॉप तो वहाँ पे उन से ले जा तो कोई ऐसी शॉप से लिए बट्स की मारकेट हो आप यह नहीं कि आप किसी भी मतलब कारपेंटर के पास चले का लपड़ी का पुराद कि मतलब वह अपने पैसे बचाने की चक्तर में वह से कारपेंटर से आगे कोई सा भी ले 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 वह किकर की लकड़ी का भी आजा तो कौन-कौन सा वह तो वही बात है नेस्टिंग बनाता है ठीक है और एक लवड जो है वो चूरा-चूरा कर देता पूरे ग करते हैं तो उससे बचने के लिए तरीका ही है कि अगर आपके पास अंडे हैं रखे वे या बच्चे रखे में बच्चों को उठाके वो सारा चूरा-चूरा नेस्टिंग जो है वो समेट ले और उसकी जगह पर लगड़ी का पुरादर डालते नरम लगड़ी का पुराद अच्छा इससे एक और चीज क्या होती है कि लच्छे जो देखे होता है जो गोसले में मर जाते हैं कापी वो भी चीज खतम हो जाती है उसमें यह होता है कि साइटों भीड हो रही होती है और वो भी नेस्टिंग को मैं तो बोलता हूँ जब बीड आपकी आये बच्चा 20 द बिल्कुल अंडे से निकलावा वह तो उससे दपके मरना वो एक अलग चीज है एक बड़ा बच्चा होता है जो देखा है तो दपके मरने वाले कंडिशन में नहीं होता वो भी उनको यह होता है कि साइटों बीड जम जाती है उसके इसमें गंदगी के वैसे आके मर जाता ह नहीं है तो गंदगी में ताफी बड़े बच्चे मिमर जाते हैं 25 इनका बच्च ओ 30 इनका बच्च ओ लोग मर जाते हैं वह चीज का था नेस्टिंग चेंज करने से उससे बुरादा डाल सकता अगर आप दाना चाहों जब भी बड़ सकता है बुरादा ना डाले अगर ने बच्चेंग चेंज करने चाहिए बुरादा भी ब्यादा नैस्टिंगश मिज़ए और बच्चेंग और दे कन रही ग論今 बच्चों का चाहिए जो बच्चेर तांगे चिर जाती हैं. मतलब जो कंडम बच्चन वो और बेसा कंडंदम बच्चन वो कहते हैं. जब बॉक्स खाली होते हम तो मौन टांगे ओपन सपनी चाहते है. तो उफवेसे खराब हो जाते हैं. तो बुरादे सभी होता है और जो नेस्टिंग के जो इसको ब्रादा बना लेता है तो वो अंडे लेक बच्चे निकलने के बाद उनका भी वही चीज़ करें उस पर प्लकिंग का भी इशू सारी चीज़े खतम हो जाएंगे और बच्चे मरना जो 20-20 जिनके बच्चे बच्चे जिनके बच्चे मरते है हो भी मरना कत्म हो जा जाएंगी वो बीछीज कम जाएगी बैतर हो जाएगी और इसके साथ और जो कोशिछ ये करे हैं रैड आई बच्चों को ब्लाइक अइक ने रखें अच्छा ये भी है कि इससे मतंवकर क्या होता है वह अपने माँबाख से दाना मांगता नहीं वह हमेशा देखा है ना ब्लैक आपने देखा होगा रैड आई बच्चा होगा वो लड़ेगा निए आप देखो कि ने बॉक्से माग उसी की तो फॉरन ब्लै आई बच्चे करके दाना मांगने आएंगे वह दाना दू रैड आई नहीं आता दार तर रैड आई ही उमरता है रैड आई को हमेशा देखें कि उनमागे था रैड आई नहीं आई आटा रहा परण फॉसमि करता है झाल से हेड वह फिली ऑच्छी है तो मेहीं करता हूँ कि यहित्मी है तो मैं यही करता हां कर के रैड आई को एकसाथ कर देता हूं चार चार कम रखता हूं मैंने फोर्स्टिंग पेर नहीं रखे गए रखे गए मैं शफलिंग करता हूं जब यह कोई बीट का नहीं है चार कलश आए बस वही बहुत है ना मुझे जादा कलेश देने का शौट है और कभी-कभी तीन कलेश भी ले रहता है जादा घर्मी होते हैं अब इस सिजन में थीन कलेश लिए जादा कलेश नी लिए चौता कलेश नी लिए तो मैं शुफलिं कर देता हूं बच्चों के मतलब के रैड आई सारे लगा देता हूं बच्चे और कोशिची करे एक उमर की बच्चे हो जादा छोटे ना हूं या थोड़े उननीस भीस हो लेकिन जादा छोटे ना हूं ठीको छोटा बच्चा फिर दब जाता है बड़े बच्चों के आगे तो रैड आई को एक तरफ कर दो ब्लैक आई इंशाल्ला फिर आप देखेंगा तो रिजल्ट में आपको और फर्क नजाएगा आप बच्चों की ग्रोथ बेच्छी और कॉलिटी वाइस बेच्चा होगा और कॉलिटी वाइस बड़े उसके लिए क्वाल बड़ भी पर्चेस करवाते हैं कुछ लोग प्रोडक्शन जादर लेने लिए तो सई हैंड देखा जाए तो यार करांची में तो मेरे ख्याल से ना होने के बराबर है लग बड़ वगएरा में इन सब में वह तो यह कि इसको बिमार होगे तो उन्हों ने करने लिए सब तो पंजाब साइट में ही चलता है यहां नहीं है और यह गलत नहीं है हैंड फिट आप करा सबते हैं क्या मिठ्टो भी पालत करते हैं अब इनसानों में भी है अगर कोई मामलात होते हैं तो क्यों डॉक्टरिंग मना करता है कि नहीं वक्त देता है हर चीज के वक्त होता है अब आप परिंदे को चूस रहे हो ने चोड़ ले हो तो आप बिजनिस वे की तरफ यह आपको शॉकिंग में लगते पिर चलेगा तो तो आपका तीन साल वे फारिक हो जाया रहा है खतम हो जाएगा और वही चीज़ आते हैं बड़े पेर ही ऑफर जो सबसादे नहीं पे आती जब यह भी चल लीए पेर की आफर यह बहूंगे इन में कितने फेर लोग हटा रहें वह भी चलने होंगे यह खतम मतल बिलकुल ऐसे थोड़ी हार्ट अब ले रहे हैं तो यह चीज लाजमी चेकर रहा है तो वह बहुत बिरिट कर चुका होता है बड़ पूरा उस्ते निचोड़ा होता है वह आपके पास काम नहीं करेगा पहले बाद तो यह कि बड़ा पेर कहीं ब्रिट करकर आया है अगर वो साल के अंदर होगा तो वो कुछ भी कह सकते हैं चल जाए लेकिन अगर उस जादा को होगा तो नहीं चलता हो तो गाइज कराची में घर बैठे दाना मंगवाई है और करने का तरीका क्या है दाना लिखकर सेंड कर दीजे मुझे मेरे वाटसप के ओपर मेरा इंचाला मिलते नेक्स वीडियो में जादा दीजेगा अला आफस्स